Good morning everyone. My name is Neha Arya. My topic ResponsibilityofTeacher, guided by Mr. Neeraj Kandpal sir from Inspiration College of Teacher Education. शिक्षक की परिभाषा। शिक्षिका अध्यापिका शब्द शिक्षक अध्यापक का स्त्रीलिंग रूप है। यह एकवचन अथवा बहुवचन दोनों तरह से प्रयुक्त किया जा सकता है। शिष्य के मन में सीखने की इच्छा को जागृत कर पाते हैं वही शिक्षक कहलाते हैं। शिक्षक के द्वारा व्यक्ति के भविष्य को बनाया जाता है एवं शिक्षक ही वह सुधार लाने वाला व्यक्ति है। अध्यापक की भूमिका। एक शिक्षक अपने जीवन के अंत तक मार्गदर्शक की भूमिका अदा करता है और समाज को राह दिखाता है। तभी शिक्षक को समाज में उच्च दर्जा दिया जाता है। इसलिए एक शिक्षक या गुरु ही अपने विद्यार्थी को आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करता है। सफल जीवन के लिए शिक्षा बहुत उपयोगी है जो हमें गुरु द्वारा प्रदान की जाती है। आदर्श अध्यापक के गुण। नम्र भाषा का प्रयोग करना, सहयोग की भावना, जाति एवं धर्म की बातें ना करना, अपने विषय का पूर्ण ज्ञान होना। शिक्षक के कार्य। शिक्षा का काम सिर्फ किताबी ज्ञान देना ही नहीं बल्कि सामाजिक परिस्थिति से छात्र को परिचित कराना भी होता है। शिक्षक का काम शिष्य के मस्तिष्क में प्रश्नों की खेती करना भर है और अधिक से अधिक उन प्रश्नों को हल करने में उसकी सहायता करना होता है। शिक्षकों का दायित्व। शिक्षा का कर्तव्य बन जाता है कि अपने बच्चों को केवल पुस्तकी ज्ञान तक ही सीमित ना रखें। पुस्तकी ज्ञान तो मात्र परीक्षा उत्तीर्ण करने का साधन होता है, अंकों को पाने का एक उपक्रम होता है, लेकिन विभिन्न चीज़ों से जोड़कर हम उसे व्यक्तित्व का सर्वांगीण विकास कर सकते हैं। हमें अच्छा नागरिक और समाज दर्शक बनाकर समाज की छोटी से छोटी चीज़ों से जोड़ें। उन्हें हर उस बात बात घटना विचार भावना को समझाएँ जिससे उन्हें अपने परिवेश समाज से जोड़ने और समझने में मदद मिले। शिक्षा में शिक्षक की भूमिका। शिक्षकों द्वारा प्रारंभ से ही पाठ्यक्रम के साथ ही साथ जीवन मूल्यों की शिक्षा भी दी जाती है। शिक्षा हमें ज्ञान, विनम्रता, व्यवहार कुशलता और योग्यता प्रदान करती है। आधुनिक युग में शिक्षक की भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण है। शिक्षक वह पथ प्रदर्शक होता है जो हमें किताबी ज्ञान ही नहीं बल्कि जीवन जीने की कला भी सिखाता है। शिक्षक की समाज का शिल्पकार और मार्गदर्शक।
शिक्षक द्वारा समाज में हमेशा से ही पूजनीय रहा है। कोई उसे गुरु कहता है, कोई शिक्षक कहता है, कोई आचार्य कहता है तो कोई अध्यापक या Teacher कहता है। ये सभी शब्द एक ऐसे व्यक्ति को चित्रित, चित्रित करते हैं जो सभी को ज्ञान देता है, सिखाता है और जिसका योगदान किसी भी देश या राष्ट्र के भविष्य का निर्माण करना है। सभी मान मायनों में कहा जाता है, कहा जाए तो एक शिक्षक ही अपने विद्यार्थी का जीवन गढ़ता है। शिक्षक ही समाज को की आधारशिला है। एक शिक्षक अपने जीवन के अंत तक मार्गदर्शक की भूमिका अदा करता है और समाज को राह दिखाता रहता है। तभी शिक्षक को समाज में उच्च दर्जा दिया जाता है। समाज एवं शिक्षा। सामान्य रूप से दो या दो से अधिक व्यक्तियों के समूह को समाज कहते हैं, क्योंकि इन समूहों का अध्ययन सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत किया जाता है। मानव शास्त्र में मनुष्यों के किसी भी समूह को समाज की संज्ञा दी जाती है। यहाँ यहाँ बता दें कि आदमी समुदाय को ही समाज की संज्ञा दी जाती है। भूगोल के आधार पर समान समान सभ्यता वाले लोगों के समूह को समाज कहते हैं, जैसे यूरोपियन, यूरोपीय समाज, एशियाई समाज तथा भारतीय समाज। धर्मशास्त्र में धर्म के आधार पर समाज का वर्गीकरण किया जाता है, जैसे हिंदू समाज, मुसलमान समाज और ईसाई समाज। राष्ट्रीय राजनीतिक शास्त्र में विशेष रूप से लोगों को समाज कहते हैं, जैसे भारतीय समाज, पाकिस्तानी समाज, नेपाली समाज आदि। सह पाठ्यक्रम गतिविधियों में शिक्षक की भूमिका। सह पाठ्यचर्य की गतिविधियाँ छात्र के बीच सामाजिक सौंदर्य, संस्कृति, मनोरंजन एवं अनुशासनात्मक जैसे मूल्यों को प्रवेशित करने के लिए एक प्रभावी मंच है। यह सह पाठ्यक्रम गतिविधियों में एक शिक्षक की भूमिका शिष्य को पाठ्येतर गतिविधियों के आयोजन एवं आयोजन और क्रियान्वयन में बहुआयामी कार्य करना चाहिए। Thank you everyone.